नमस्कार सभी शिक्षक और शिक्षिका का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने current heaven के यूट्यूब चैनल पर। सभी सभी प्रशिक्षु आशा करते हैं इस सेशन को डेली फॉलो कर रहे होंगे, क्योंकि आने वाली जो वैकेंसी है 2022 और 23 में वह आपको बहुत ही बेहतर बनाने वाली है। इस एकमात्र सेशन से आपका 60 नंबर आने वाले समय में कवर होने वाला है। आज यह बारहवां टेस्ट है, तो अभी भी जो प्रशिक्षु नए जुड़े हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि रिवाइज करते रहिएगा सारे टेस्ट को। हमने सुपर टेट का एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखा है, उस सुपर टेट के प्लेलिस्ट को आप अच्छे तरीके से भली भांति रिवीजन करते रहिए और UPTET की भी अगर आगामी तैयारी करना है आपको तो बेहतरीन तरीके से जुड़ जाइए। सारे क्लासेस हमने खत्म कर दिए हैं। तो आज यह बारहवां टेस्ट होगा, हम ज्योग्राफी पे बात करने वाले हैं। चलिए, ज्योग्राफी पे नदियों से रिलेटेड, निम्न में से किस भारतीय राज्य में से चिनाव नदी गुजरती है? सभी को पता है, हमने डिस्कस किया था, चिनाव नदी जम्मू कश्मीर से होके गुजरती है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हिमालय की नदियों की प्रमुख विशेषता है, एक बार आप सोचेगा सोचिए हिमालय की नदी में क्या विशेषता है? भाई हिमालय की नदी सतत वाहिनी है, उसमें हमेशा जल रहता है, वह बरसात ना हो तब भी उसमें जल बहता रहता है हमेशा, क्योंकि वह हिमालय के जो बर्फ हैं, हिमनद हैं, वहाँ से जल प्राप्त करती रहती हैं। तो याद रखना है उनमें पानी लगातार बहता रहता है, यही इसकी प्रमुख विशेषता है। ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अलग कर देती हैं इसे दक्षिण भारत के नदियों से। निम्नलिखित में से कौन सा कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? अरब सागर आपको पता है यह भारत का मैप है, तो अरब सागर इधर पड़ता है और इधर पड़ जाता है आपका, इधर पड़ जाता है आपका भाई आ, आपका आ, बंगाल की खाड़ी। यहाँ पे पूछा गया अरब सागर में गिरती है। देखिए यहाँ पर मिस्टेक्स हुए हैं, यहाँ पर अरब सागर की जगह आप कर लीजिए, देखिए रहने दीजिए अरब सागर, कोई दिक्कत है नहीं। तो आप कह देंगे महानदी, महानदी गोदावरी, महानदी और गोदावरी और कृष्णा, सॉरी सही तो है, अरब सागर में ये तीनों की तीनों नदियां किधर गिरती हैं? बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। और जो माही नदी है, माही नदी के साथ साथ ताप्ती नदी, नर्मदा नदी, साबर साबरमती नदी, सिंधु नदी, ये सब की सब नदियां हमारी पश्, इधर पश्चिम की तरफ गिरती हैं, याद रखना है, यानी कि अरब की खाड़ी में, अरब के सागर में। तो इसका राइट आंसर तीसरा होगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की कौन सी नदी पूर्व की ओर बहती है? तो पूर्व की ओर, इस बार पूर्व की ओर बात किया गया है। पहले था पश्चिम में अरब सागर में, अब इस बार बंगाल की खाड़ी की तरफ कौन बहती है? देखिए गोदावरी बंगाल की खाड़ी की तरफ बहती है, मतलब यही हमारा राइट आंसर होगा। ताप्ती, नर्मदा, माही ये सब पश्चिम की तरफ बहती हैं, इस बात को याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। जोग प्रपात किस नदी से संबंधित है? भाई जोग प्रपात के लिए हमने प्रपात पर एक वीडियो बनाया था, लास्ट वीडियो अगर आपने देखा होगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो रिवीजन करिए भाई। जोग गरसोप्पा, इसका पूरा नाम है जोग भी, और एक और है गरसोप्पा, दोनों अलग अलग हैं लेकिन दोनों एक ही जगह है, इस वजह से जोग गरसोप्पा बोलते हैं। यह शरावती नदी पर स्थित है कर्नाटक में, याद रखेंगे। अगले प्रश्न पे चलते हैं। तवा नदी किसकी सहायक नदी है? तो बता देंगे तवा नदी किसकी सहायक नदी भाई सभी को पता है, हमने डिस्कस किया था। तवा नदी जो है नर्मदा नदी की सहायक नदी है। नर्मदा नदी एक तरह से कह लीजिए कि कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश से निकलती है और जाना पाँव पहाड़ी से, मध्य प्रदेश के जाना पाँव पहाड़ी से निकलती है। निकलने के बाद महाबलेश्वर की पहाड़ी, सॉरी महाबलेश्वर की पहाड़ी से निकलती है, मऊ होते हुए यह आ जाती है गुजरात, महाराष्ट्र होते हुए अरब की खाड़ी में गिर जाती है। यह एस्चुरी बनाती है, इस बात को याद रखना है। ताप्ती नदी भी याद रखना है आपको, यह एक तरह से वहीं मध्य प्रदेश से ही निकलती है और गुजरात राजस्थान होते हुए यह भी अपना एस्चुरी बनाते हुए अरब सागर में गिरा देती है पानी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? नर्मदा नदी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। नदियों द्वारा अपने किनारों पर प्राकृतिक रूप से बनाए गए बांधों को किस नाम से जाना जाता है? वह खुद अपने द्वारा बनाती हैं, उन्हें रोका नहीं जाता है। तो याद रखेंगे उसे क्या कहते हैं? तटबंध कहते हैं। अपने आप तटबंध बना, बैराज तो हम लोग बनाते हैं, प्राकृतिक रूप से बनाया जाता है, मतलब एक तरह से कृत्रिम रूप से बनाया जाता है। अवरोधक मतलब कि एक तरह से बैराज कर लीजिए या फिर बांध कर लीजिए या अवरोधक हैं, लेकिन देवीज या फिर तटबंध यह खुद बनाती है नदियाँ अपने से, याद रखना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित नदियों में से किन के स्रोत बिंदु लगभग एक ही हैं? तो याद रखना है, आपको पता है जो हमारा यहाँ यह भारत का मैप है, यानी कि यह हमारा जम्मू कश्मीर है, तो यहीं पर कैलाश पर्वत स्थित है। कैलाश पर्वत के कौन से एक जगह है भाई बता देंगे, एक हमारा एक जगह यहाँ पर चोमालुंगडुंग करके एक जगह है, एक ग्लेशियर है, वहाँ से एक नदी निकलती है सिंधु की तरफ, सिंधु नदी जो कि पश्चिम की तरफ पाकिस्तान में बहती है। एक नदी निकलती है यहाँ से जो कि ब्रह्मपुत्र, तो अरुणाचल प्रदेश के दिहांग होते हुए जम असम में होते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। और एक नदी सतलज है भाई, सतलज यहाँ से निकलती है और यहाँ भी पाकिस्तान में गिर जाती है। तो याद रखना है तीन नदियाँ कौन कौन, सिंधु, सतलज और यहाँ पर ब्रह्मपुत्र। तो यहाँ पर देखिए तीनों दिया है, जब नहीं दिया है तो सिंधु ब्रह्मपुत्र दिया है, तो इसका राइट आंसर यह वाला होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नांकित में से प्लाया झील का उदाहरण है। भैया हमने सारे झील पढ़ा दिए हैं, जयसमंद झील कहाँ पे है, गोविंद सागर झील कहाँ है, डिडवाना झील कहाँ है, पिछौला झील कहाँ है, सब हमने बताया। बताएं एक बार पिछला वीडियो आप जरूर रिवाइज करिएगा, जिससे कि आपको रिवीजन के समय मतलब दिक्कत ना होता हो, है ना भाई। रिवीजन बहुत जरूरी है। इसका राइट आंसर क्या होगा भाई? डिडवाना झील। क्या होगा? डिडवाना झील एक प्लाया झील है। दामोदर कोयला क्षेत्र में दामोदर नदी अब कहाँ बहती है आप सभी को पता होना चाहिए। ये हमारा कह लीजिए कि पश्चिम बंगाल वाले इलाके में पड़ती है, है ना, जो कि आपका छोटा नागपुर के पठार है, वहाँ से निकलती है। और दामोदर घाटी पूरा का पूरा दामोदर वाला पूरा क्षेत्र जो है वो पूरा कोयला के नाम से ही जाना जाता है। तो याद रखेंगे दामोदर कोयला क्षेत्र किस प्रकार की जल प्रवाह प्रणाली पाई जाती है। तो भैया यह हमारा जालीनुमा प्रवाह प्रणाली, मतलब जालीनुमा का मतलब यह हुआ कि बहुत सारे इसमें जाल ऐसे नदी बह रही है तो यहाँ पर ऐसे ऐसे आके मिल जाना, बहुत जालीनुमा इस तरह से संरचना ऐसे आके इधर किधर से आके मिल जाती हैं, चाहे जिधर से, हर तरफ से इसमें नदी आके मिल रही है। तो अगले प्रश्न पे चलते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में किस नाम से जानी जाती है? भाई ब्रह्मपुत्र नदी आपको पता है कैलाश पर्वत से निकलती है। कैलाश पर्वत से निकलने के बाद यह आ जाती है तिब्बत में। तिब्बत में इसे सांगपो कहते हैं। क्या कहते हैं? सांगपो कहते हैं। लेकिन फिर मध्य प्रदेश में आता है तो इसे दिहांग या दिवांग के नाम से जानते हैं। फिर यह असम में आता है तो यह माजुली का निर्माण करती है, माजुली द्वीप का निर्माण करती है। एक तरह से नदी द्वीप सबसे विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है जो कि असम में स्थित है। फिर असम में इसे ब्रह्मपुत्र कहा जाता है। असम में से फिर आती है बंगाल की खाड़ी में, तो बंगाल की खाड़ी में से जमुना कहा जाता है, यमुना नहीं जमुना कहा जाता है। फिर ये गंगा से मिल जाती है। गंगा को गंगा को क्या कहते हैं? मेघना कहते हैं बंगाल की खाड़ी में। मेघना से मिलने के बाद यह पद्मा नदी का निर्माण करती है। याद रखना है, गंगा नदी इधर से और ब्रह्मपुत्र नदी इधर से मिलकर बंगाल की खाड़ी में सबसे बड़ा डेल्टा बनाती है पूरे विश्व का। इसका राइट आंसर क्या होगा? तीसरा।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी नदी पंच नदी से संबंधित नहीं है भाई? पंच नदी आपको पता है, सबसे ऊपर सिंधु नदी है, सिंधु नदी छोड़ दीजिए, सिंधु के बाद झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज। अब देख लीजिए इस पांचों को, सिंधु छोड़ दीजिए, सिंधु में सब जाके मिलते हैं पाकिस्तान में, लेकिन सिंधु के बाद झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज, ये पांचों के पांचों क्रम से हैं, आप याद कर लेंगे। तो इसमें चंबल नहीं आया है तो याद रखेंगे चंबल पड़ जाता है मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, अ, मतलब कि एक तरह से यूपी के बॉर्डर पे पड़ जाता है। चंबल के डाकुओं का कहना आप सुने होंगे। इसका राइट आंसर तीसरा होगा। निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है यह बताना है। अब चलिए बताते हैं फटाफट। देखिए भाई, पुलिकट कहाँ पे भैया? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना वाले, मतलब कि तमिलनाडु वाले बॉर्डर पे है। चिल्का यह उड़ीसा में पड़ता है। कोलेरू झील यह कहाँ पड़ता है भाई? यह भी हमारा पड़ जाता है कोलेरू झील, यह भी हमारा पड़ जाता है आंध्र प्रदेश में। तो ये सारे के सारे तीनों झील कहाँ पे हैं? पूर्वी तट पर। बिल्कुल सही बात है भाई, ये सही है। बाड़ा लाचला दर्रा, बाड़ा लाचला और सिपकिला दर्रा, ये हिमाचल प्रदेश में हमने पढ़ाया है आपको, है ना, हमने टिक भी बताया है। रोहित बड़े सिप में चाय पीता है, तो इस तरह बाड़ा लाचला सिपकिला हिमाचल प्रदेश में। कुल्लू घाटी धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणी पर स्थित है भाई, यह भी बिल्कुल सही है। कुल्लू घाटी जो है, जो कि हिमाचल प्रदेश में पड़ता है, वह धौलाधर और पीर पंजाल श्रेणी के बीच में स्थित है। लेकिन कंचनजंगा काराकोरम पर्वत श्रेणी पर नहीं स्थित है भाई, याद रखना है। काराकोरम तो जम्मू कश्मीर में पड़ता है और कंचनजंगा तो हमारा पड़ जाता है सिक्किम में। तो कंचनजंगा एक पर्वत है जो पूरी तरीके से भारत में स्थित सबसे ऊंची चोटी है, पूरे विश्व का सबसे ऊंची चोटी आपको पता है एवरेस्ट, जो कि आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ चार मीटर है, आ, हाँ मीटर है। इसके बाद भारत की सबसे, बोला जाए भारत का सबसे ऊंचा चोटी जो कि स्थित है भैया हमारा ट्रांस हिमालय में, जो कि हमारा सबसे ऊपर काराकोरम श्रेणी है उस पर स्थित है, जिसका नाम है केटू गाडविन आस्तीन, जिसकी लंबाई है आठ हज़ार छः सौ ग्यारह किलो, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर। लेकिन अगर यही चीज़ पूछा जाए पूरी तरीके से भारत में स्थित सबसे ऊंची चोटी, तो कंचनजंगा बताएंगे, आठ हज़ार पाँच सौ निन्यानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है, बिल्कुल सही बात है, ये तो सही है। सोन नदी अध्यारोपित प्रवाह प्रणाली का उदाहरण है, सोन नदी अध्यारोपित प्रवाह प्रणाली का उदाहरण है। बताइए भाई सही है कि नहीं सही है? फटाफट बता दीजिए आप लोग, सही है कि नहीं सही? बिल्कुल सही है भाई। अभी शरावती नदी नदी अपहरण का अच्छा उदाहरण प्रस्तुत करता है, बिल्कुल भी अभी सही है। लेकिन कावेरी नदी दक्षिण की गंगा के नाम से नहीं जाना जाता भाई, गोदावरी नदी जाना जाता है ना। गोदावरी नदी को दक्षिण की गंगा या फिर बूढ़ी गंगा के नाम से कहते हैं, लेकिन कावेरी को क्या कहते हैं? दक्षिण की गंगा कहते हैं। इसमें यहाँ पे की लगा देना है, की लगा देंगे तो दक्षिण की गंगा हो। दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं हम गोदावरी को, याद रखना है आपको। दक्षिण गंगा के नाम से गोदावरी को जानते हैं, दक्षिण की गंगा जब इसे की लगा वैसे बता देंगे कावेरी भाई, है ना। ये चीज़ याद रखना है, क्योंकि आयोग पता नहीं कैसे इस पर बहस कर लेता है, इसमें कुछ ज़्यादा है नहीं, लेकिन फिर भी आयोग वही सही माना है तो हम वही सही मानेंगे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस समूह की नदियां बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच की सीमा रेखा बनाती हैं? तो भैया इसमें साफ साफ दिख रहा है बूढ़ी गंडक, बूढ़ी गंडक, कोसी और गंगा, यही बनाती हैं। तो राइट आंसर हमारा पंद्रह होगा। चलिए, अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो मात्र दस से पंद्रह मिनट का सेशन होता है, इसे डेली फॉलो करिए, आपका जीके स्ट्रॉन्ग कर देंगे, प्लस ज्योग्राफी, इंडियन हिस्ट्री और प्लस आपका पॉलिटी। नमस्कार, ऐसे ही जुड़े रहिए, सारे क्लासेस को शेयर करिए, स्टेटस लगाइए अपने भैया बहनी मित्र जितने भी हैं सबको सब्सक्राइब करवाइए चैनल को। धन्यवाद।